हलो एवरिवन तूड़े विल इस्टड़ी लेसन एट नाउन नाउन मेंस संग्या इसे आप फर्स टाइम पढ़ेंगे बहुत डिफिकल्ट नहीं है आप अच्छी तरह ध्यान से सुनेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा देखिए जैसे कि हम सभी का एक नाम होता है जैसे मेरा नाम समता है किसी का द्रश्टी आर्यान रोहित ऐसे हम सब परसन हैं कुछ एनिमल्स के नेम जैसे कि डॉग, काउ, कैट कुछ थिंग्स के नेम जैसे कि पैंसिल, इरेजर, बॉक्स कुछ प्लेसे के नेम जैसे हाउस, टेंपल, कोटा, डैली, इंदौर, भवानी मंडी मैं आपको इस लेसन में कुछ नेम्स बताऊंगी, इसे ही हम नाउन कहते हैं लुक एट दे पिच्चर्स एंड टेल देयर नेम्स, देयर नेम्स आर नाउन्स, हम यहां कुछ पिच्चर्स को देखेंगे ये सभी पिच्चर आपकी जानी पहचानी है इन सबको ही हम नाउन कहते है जैसे कि यहाँ पर Names of Places House, Temple, Garden, Zoo Names of Persons Krish, Dolly, Ramesh, Mina Names of Places में कुछ जगों के नाम है Places means जगर यहाँ पर Garden, Zoo, Temple, House इनके ही नेम दिये गए है इसके अलावा भी बहुत सारी Places होती है जैसे कि Bank, Railway Station Kota, Bhavani Mandi, Indore अब Names of Persons में कुछ लोगों के नाम दिये गए हैं जैसे Krish, Dolly, Ramesh, Mina और भी बहुत सारे परसन हो सकते हैं जैसे Doctor, Teacher, Mother, Father यह सब भी Persons में ही आते हैं Names of Animals Lion, Cat, Dog, Elephant इसके अलावा भी बहुत सारे Animals के नेम आप जानते हैं Names of Things जैसे Chair, Table, Bag, Bottle इसके अलावा बहुत सारी चीज़े होती हैं जैसे कि Pencil, Eraser, Sofa, Mobile, TV सभी चीज़े हैं Things means चीज़ें जैसा कि हमने पिछले पेज में पढ़ा उसके Accordingly Noun की Definition है Noun is the name of a person, वैक्ती, Place, जगह, Animal, जानवर, और ठिंग, वस्तू Noun is the name of a person, place, animal, और ठिंग यह Noun की Definition है अब हम इसके कुछ और Example देख लेते हैं Name of a person, सीता, गीता, बॉई, डॉली, गर्ल, प्लेस, डेली, इंदोर, मुंबई, स्कूल, आगरा, एनिमल, डॉग, कैट, लाइन, एलिफेंट, जेब्रा, तिंग, कार, टॉई, फैन, लॉग, फोन इस तरीके से यहाँ पर कुछ परसन, प्लेस, एनिमल, और ठिंग के और भी Example दिये गए हम कुछ sentence example के पढ़ लेते हैं, now we read some sentences of example अकबर वॉज ए ग्रेट किंग, इस sentence में अकबर और किंग, two nouns हैं, अकबर एक किंग का नेम है, इसलिए वो एक परसन का नेम है और किंग भी एक परसन है, इसलिए यह दोनों इसमें noun है, the ganga is a river, गंगा एक river का नेम है और river एक river है, इसलिए यह दोनों noun है, dog is a pet animal, dog और animal, यह दोनों इसमें noun है dog animal का नाम है, और animal भी animal की category में आता है, box is red, box एक thing का नेम है, और red एक color का नेम है इसलिए यह दोनों noun है, ram is a clever boy, ram और boy, दोनों word इस sentence में noun है इस तरीके से आपको noun समझ में आ गया होगा घटकोzony है जसे न segurक का प्याते रह दोनों rewards हीो, और यह दोनों में आ खक का ंतमों है